हलो एंड वेलकम तो माई चैनल इस्टूडेंट्स इस वीडियो में हम डेटा हैंडलिंग के बारे में पढ़ेंगे डेटा हैंडलिंग में हम मीन, मीडियन, मोड इनके बारे में पढ़ेंगे आपको डेटा दिया रहेगा कुछ उस डेटा का आपको मीन निकालना होगा को मीन निकालना किसी डेटा का तो हो जाएगा मीन इस इक्वल टू सम ऑफ कि ऑब्जर्वेशन कि ऑब्जर्वेशन ही होता है डेटा मुझा सम ऑफ डेटा अपन नंबर ओफ ऑब्जर्वेशन ठीक है एक एक्जामपल लेते हैं माल लेते हैं कि आपके पास डेटा दिया हुआ है यह नंबर से हैं थ्री एट फाइव फूर सेवन यह नंबर से हैं इनको आप इनका आपको मीन निकालना है तो क्या लिखा है लक इस पあーου कसा में और बिखालना दृशंट को एडियेशन क्या है चरी प्लस एट प्लस पाइव प्लस फूर प्लस सैंम सब को एडिकर आपां नमबर अव्जैशन number of observation कितना है एक दो तीन चार पांच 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 से डिवाइड कर देंगे इनको add कर दो 8 3 11 11 और 5 16 16 और 4 24 और 20 और 27 27 आएगा add करके यहाँ पर लिख लेंगे हम 27 डिवाइड बाइ 25 27 को 5 से डिवाइड कर लेंगे 5 5 25 टू केरी 20 आ जाएगा पो डेसिमल फाइफ फोर्जा 20 तो इसका मीन कितना जाएगा 5.4 आ जाएगा इस इस तरह से आता है आगे मीडियन निकालने के लिए मीडियन यह क्या होता है मीडियन में जो भी आपको डेटा दिया रहा है इनको आप एसेंडिंग में करेंगे या फिर डिसेंडिंग सबसे पहला काम क्या करेंगे हम अरेंजमेंट करेंगे अरेंज करेंगे हम डिसेंडिंग या फिर एसेंडिंग में अरेंज कर लेंगे फिर काउंट करेंगे जैसे यहाँ पर मैंने काउंट किया था न एक दो तीन चार पाच वैसे काउंट करेंगे काउंट करने के बार काउंट करेंगे अगर काउंट करने पर देखेंगे कि odd आ रहा है कि even आ रहा है जिसे यहां पर कितना आ रहा है odd काउंट करके 5 आ रहा है 5 क्या रहा है odd तो काउंट करेंगे odd आ रहा है कि even आ रहा है यह observe करेंगे अगर odd आया अगर odd आया तो हम formula लगाएंगे median is equal to ठीक है सबसे पहले median is equal to mean of n by tooth term and n by 2 plus 1th term अब यह होगा क्या इसको भी जांपल से समझेंगे हम ठीक है और और अगर even आया count करने के बाद तो जो median होगा वो होगा simply n plus 1 upon tooth term ठीक है अब यह सब है क्या इनको भी जांपल से हम समझते है आपके पास यह data दिया हुआ है अभी क्या बोला है मैंने कि data को आप ascending या फिर descending में arrange करेंगे ठीक है तो हम क्या करते हैं इसको ascending में कर लेते हैं जिसमें मानुब आपका उसमें करेंगे Snd में करते है संडी में करें साथ से पर साथ से छोटा तो से छोटा क्या है 10 तें के बाद 17 से उन्टीं के बाद 29 29 के बाद 43 उसके बाद इसके बाद 111 फिर 264 SND में कर लिए हमने फिर काउंट करेंगे कितना है एक दो तीन चार पांच छे साथ साथ आया साथ क्या है ओड है 7 जो है हमारा ओड आया इतने हाँ पर लिख लेंगे ओड आया है और काउंट करें कितना हाँ 7 अभी मैंने फर्मॉला बताया है उसे देख लेते हैं तो पर पो मीटियू जैक हो गया यहां पर यह जो है और के लिए नहीं यह एवें के लिए है यह जो है और के लिए फर्मॉला ओड खुब लत दिए मने यह åt के लिए है ठीक है तो odd आया हमारा formula क्या लगाना है median is equal to n plus 1 upon 2 term तो लिख लेंगे हम median is equal to n plus 1 है formula में n plus 1 upon 2 n की value क्या रखेंगे यहापँ 7 यह जो आता है count करके count करके जो value आया है वो रखेंगे यहापँ 7 plus 1 upon 2 निकी 8 upon 2 2 से count कर देंगे 4th कौन सा term है अब 4th तो में आदो देखेंगे 1st, 2nd, 3rd, 4th यह आपका median हो गया तो median क्या हो गया है median is equal to 43 अब दूसरा data दिया हुआ इसका median निकालना है तो बसा से पहले इसको ascending, descending में कर लेंगे तो इसको भी हम ascending में करते हैं तो ससे पहले ससे थोटा क्या है 49 फिर क्या है 60, फिर है हमारा 70, फिर है 75 फिर 78 और 78 यह ascending में arrange हो गया उसके बाद count करेंगे तो 1, 2, 3, 4, 5, 6 count करने के बाद यह क्या आया even आया और कितना है 6 तो n का value कितना आ गया है 6 अब मैंने even के लिए क्या बता है formula median is equal to mean of n by 2 and n by 2 plus 1th term तो हम n by 2 term निकाल लेते हैं इसा से पहले n by 2 क्या हो जाएगा 6 upon 2 is equal to third और फिर क्या करना n by 2 में plus 1 कर देना है n by 2 का value कितना है 3 3 में plus 1 कर देंगे कितना जाएगा 4th तो हम third और fourth term निकाल लेंगे हापे 1,2,3 fourth यह हो गया third और यह fourth term इस third और fourth term का हम क्या निकाल लेंगे mean निकाल लेंगे यह तो लिखा है इस में mean of n by 2 and n by 2 plus 1th term ठीक है तो निकाल लेंगे हम 70 plus 75 mean के लिए क्या बोला है sum of observation upon number of observation number of observation कितना है एक और दो है 70, 70, 140 145 upon 2 2,7 जा 14 2,2 जा 4,1 carry 2,5 जा 10 आगया 72.5 हमारा mean दो numbers का और इस पूरे data का median क्या आगया हमारा इस पूरे data का median आगया 72.5 तो even के लिए आपको ये process अपनाना है n by 2 निकालना है फिर n by 2 plus 1 उसमें जो भी आएगा उसमें plus 1 कर देंगे फिर उन दोनों terms का हम mean निकालेंगे वो जो mean आएगा वही पूरे data का median होगा ठीक है अब है बारी mode का mode क्या होता है mode जो होता है जो data आपके बार दिया रहेगा उसमें सबसे ज़्यादा बार क्या आ रहा है जो सबसे ज़्यादा बार आ रहा होगा वो आपका mode हो जाएगा जैसे इसमें देखो आप क्या आ रहा सबसे ज़्यादा बार six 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 इसमें three time दिया हुआ है और कोई number चेक कर ले तो चेक करेंगे तो देखेंगे हम केवल six ही है जो सबसे ज़्यादा बार आया हुआ है इसका mode क्या हो गया six ठीक है वो ऐसे ही अगर इसका median निकालना होता तो क्या करते आप इसको ascending order में करते हैं सबसे पहले सबसे पहले सबसे चोटा number one फिर उससे बढ़ा two फिर उससे बढ़ा three फिर उससे बढ़ा four फिर क्या है five फिर six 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 seven eight nine फिर इसको count करेंगे कितना है एक दो तीन चार पाँच छेट साथ आठ नो दस ग्यार है यानि कि eleven numbers है यहाँ पर है इसका मीडियन तो बहुत सिंपल है और वाले का मीडियन क्या होता है एंड प्लस one अपॉन तू नहीं 11 प्लस वन अपॉन तू यानि कि 12 अपॉन तू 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 सिक्स जा 12 यानि कि 6 टर्म होगा इसका मीडियन तो 123456 6 टर्म यानि कि मीडियन क्या होगे यहाँ पर 6 हो गया है बहुत तूसा इवेन में आपको तूसा एक्स्ट्रा मेहनत करना पड़ेगा एक्स्ट्रा टाइम देना पड़ेगा तो स्टूडेंट्स आज की इस वीडियो में इतना ही उम्मीद करता हूँ आज को टापिक अपको अच्छे समझ माया होगा तब तक के लिए अगर आप मेरे चनल पर नए है तो मेरे चनल को लाइक और सब्सक्राइब जरू करते हैं थैंक्स पर वाचिंग धन्यवाद